Reproductory system a very very important topic which is generally asked in every competitive examination. Her competitive examination में कई बार पूछा जाता है और इसको अच्छे से कोई भी टीचर क्लियर नहीं करा पाता है। साइनेस के कारण इसको अच्छे से इसके कंसेप्ट क्लियर नहीं करा पाते हैं। मेरी अप्रोच होगा, अप्रोच होगी कि मैं आपको अच्छे से इस टॉपिक को क्लियर कराऊं। तो इसके लिए सबसे पहले एक डेफिनेशन पढ़नी जरूरी है कि व्हाट इज द रिप्रोडक्शन. तो ये कह रहा है कि capacity of production of same type of baby is called reproduction. इंसान हमेशा इंसान को जन्म देगा, ठीक है। उनका बच्चा होगा तो अपने पिता, अपने माता पिता से मिलता जुलता होगा। अगर शक्ल चेंज भी हो जाएगी फिर भी हाथ पैर हूबहू एक इंसान नजर आएगा। जानवर जो काऊ है, फॉर एग्जाम्पल काऊ, तो काऊ का बच्चा, बछड़ा या बछड़ी सेम काऊ जैसी ही दिखेगी, बड़ी होने के बाद गाय जैसी बन जाएगी, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ डॉग, कुत्तों की, तो कुत्तों से जो पिल्ले पैदा होते हैं, जो छोटे छोटे कुत्ते पैदा होते हैं, तो सेम इन डॉग से ही मैच खाएंगे, बड़े होके सेम इनके जैसे दिखेंगे। या कभी आपने देखा है कि कुत्ता बड़ा होके इंसान जैसा नजर आने लग गया, इंसान बन गया, that is not possible, clear है। तो reproduction system कहता है कि production of the same type of baby, अपने जैसा बच्चा प्रोड्यूस करना, प्रोडक्ट करना, दैट इज द रिप्रोडक्शन। और ये देखो क्यों जरूरी है, इट इज नेसेसरी टू अपने जो स्पेसीज है, अपने जो प्रजाति है, उसके सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी है, अपनी प्रजाति के सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी है, अपना वंश बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी है। कहते हैं ना कि वंश वृद्धि होनी चाहिए, पीछे संभालने वाला कौन होगा, तो करते जाते पर इतना भी प्रोडक्ट, प्रोडक्शन नहीं करना है कि इंडिया की जीडीपी संभालने में इकोनॉमिस्ट घबरा जाए, जीडीपी संभालने में चक्कर आने लग जाए, इतना भी प्रोडक्शन नहीं करना है, ठीक है। प्रोडक्शन लिमिट में होना चाहिए। अब ये कह रहा है कि जब रिप्रोडक्शन की बात करता हूं तो यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों पार्टिसिपेंट करते हैं, मेल और फीमेल दोनों का रोल होता है, दोनों इस चीज में पार्टिसिपेंट करते हैं। तो कैसे करते हैं, तो मैं ह्यूमन reproduction system को मैं क्लियर कराता हूं। तो ये देखो जो ब्लू वाला डायग्राम बना रखा है, ब्लू वाला जो मैं क्लियर कर रखा है दैट इज द मेल, और जो रेड वाले मैंने शो कर रखा है दैट इज द फीमेल. तो मेल में होता है that is the testis, clear है, टेस्टिस, और फीमेल में होता है that is the ovary, clear है। तो टेस्टिस से अपने जो मेल में बनता है दैट इज द स्पर्म, जो रिप्रोडक्शन में जो पार्ट होता है मेल का वो होता है स्पर्म, और हिम, और जो वीमन का होता है that is the egg ovum, clear है। वीमन का होता है that is the egg ovum, और पुरुषों में जो होता है वो होता है स्पर्म, जिसको हिंदी में बोलते हैं वीर्य, क्लियर है। यहां तक कोई डाउट? ओके। अब क्या होता है कि ह्यूमन बीइंग में एक कंसेप्ट और क्लियर कर लो कि सैंतीस डिग्री सेल्सियस का हमारा बॉडी का टेम्परेचर होता है, लेकिन जो स्पर्म को स्टोर करने के लिए टेम्परेचर लगभग दो से तीन डिग्री सेल्सियस ही चाहिए, बहुत कम टेम्परेचर चाहिए होता है। इसलिए जो टेस्टिस होती है दैट इज द आउटसाइड में होती है, क्लियर है। टेस्टिस इसलिए आउटसाइड में होती है, यहां तक क्लियर है, ताकि ये वीर्य का टेम्परेचर कम हो जाए, ठीक है। टेस्टिस आउटसाइड क्यों होती है कि स्पर्म को लो टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है। अब क्या होगा कि इनके बीच में मेल मिलाप होगा, इनके बीच में एक सेक्सुअल कांटेक्ट होगा, इससे क्या होगा, इसका स्पर्म और एग दोनों मीटअप करेंगे, और ये जहां पर मीटअप करते हैं that is the fallopian tube.
क्या है कंडीशन कि फेलोपियन ट्यूब में इनका जो भी रिप्रोडक्शन, जो भी बेबी वगैरह बनता है, ये फेलोपियन ट्यूब में स्टार्ट होता है। क्लियर है। अब इनके बीच में क्या हुआ कि कांटेक्ट हुआ और स्पर्म प्लस एग मिल गए, इनसे जो फॉर्मेशन होगा दैट इज द जाइगोट। इनसे क्या होगा, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। यहाँ तक कोई क्लियर, क्लियर है, कोई भी डाउट है? ओके। और स्पर्म प्लस एग जो मिलते हैं उसको हम बोलते हैं that is the fertilization, fertilization process. ये जो टर्म बता रहा हूँ उनको याद रखना, क्योंकि देखो lab assistant के एग्जाम भी दोगे ना तो वहां पर भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर है, डाउट क्लियर है? ओके। अब ये कह रहा है कि जीरो वीक, अब जब चाइल्ड, जब बच्चा पैदा होने वाला होता है, जब लेडी प्रेग्नेंट होती है तो जीरो वीक से स्टार्ट करता हूँ। तो जीरो वीक से शुरू के आठ वीक, आठ वीक बोले तो दो महीने, शुरू के दो महीने में एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, एम्ब्रियो भ्रूण का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। आठ वीक से चालीस वीक के बीच में ये फेटस, ठीक है, फेटस का फॉर्मेशन होता है, एम्ब्रियो क्या होता है, ग्रो करना स्टार्ट कर लेता है। और इसके बाद क्या होता है, चालीस वीक के बाद, फोर्टी वीक के बाद बेबी का बर्थ होता है, बेबी का बर्थ होगा, ठीक है। फोर्टी वीक अप्रॉक्स नाइन मंथ होता है, इसलिए कहते हैं कि नौ मंथ में एक बेबी का जन्म होता है। क्लियर है। तो यहां से आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम की मैक्सिमम प्रोसेस पता चल गई कि मेल और फीमेल दोनों पार्टिसिपेंट करते हैं। मेल में टेस्टिस से स्पर्म निकलता है, वीमन में ओवेम, ओवेरी से एग निकलता है। दोनों के बीच जब सेक्सुअल कॉन्टेक्ट होगा तो स्पर्म प्लस एग मिल जाएंगे, इसको बोलते हैं that is the fertilization process. फिर इससे एक जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, क्लियर है। और एक प्रेग्नेंट होने के बाद प्रेगनेंसी स्टार्ट होती है तो जीरो वीक से एट वीक मतलब दो महीने में एम्ब्रियो फॉर्मेशन होगा, फिर चालीस वीक नौ महीने तक फेटस होगा, इसके बाद बेबी का बर्थ हो जाएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता है कि जो बेबी का बर्थ होगा वो मेल होगा या फीमेल, इसका कैसा पता चलेगा, ठीक है। तो इसको मैं फिर से यहाँ पर क्लियर कर लेता हूँ। वैसे तो मैंने एक चीज़ इसको अच्छे से क्लियर करा दी, फिर भी मैं बता देता हूँ कि लड़का होगा या लड़की, इसका पता कैसे चलेगा। तो देखो जो मेल होता है उसमें क्रोमोसोम होता है वो होता है एक्स वाई, और जो फीमेल में क्रोमोसोम होता है वो होता है एक्स एक्स, ठीक है। वैसे हमारे शरीर में तेईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, तेईस पेयर मतलब छियालीस, ठीक है। तो बाईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम होंगे वो तो मेल और फीमेल दोनों में सेम चलेंगे, लेकिन जो एक पेयर होगा जिसको हम क्या बोलते हैं that is the sex chromosome, ये डिफरेंट होता है। आपका बच्चा बच्ची जब, जब आप रिप्रोडक्शन वगैरह प्रोसेस स्टार्ट होती है तो इसमें यही Sec chromosome पार्टिसिपेट करता है। मेल में होता है एक्स वाई, फीमेल में होता है एक्स एक्स, ठीक है। तो जब इनके बीच में मीटअप होगा तो इसमें कोई भी कंडीशन आ सकती है। फॉर एग्जाम्पल लेडी की साइड से तो हमेशा एक्स एक्स आएगा, क्लियर है। कितने भी कंडीशन ले लो, ठीक है, कंडीशन यहाँ पर बना लो। तो लेडी की साइड से यहाँ पर एक्स एक्स पार्टिसिपेट करेगा, लेडी की साइड से एक्स एक्स पार्टिसिपेट करेगा। लेकिन अगर मेल की साइड से भी एक्स आ जाए तब आपके बनेगा that is the female, clear है। अगर मेल की साइड से वाई आ जाए तो आपके बनेगा दैट इज द मेल. फिर से अगर मेल की साइड से एक्स आ जाए तो फीमेल बनेगा। क्लियर है चीज, क्लियर है चीज। तो अब आप खुद सोच के बताओ कि बच्चा बेबी जो होगा, जो मेल होगा या फीमेल होगा, इसमें किसका रोल होगा? तो इसमें देखो मैक्सिमम रोल मेल के क्रोमोसोम का होगा। अगर वो एक्स भेजता है तो बच्ची होगा, और अगर वो वाई भेजता है तो मेल होगा। देखो इनके ऊपर डिपेंड नहीं होता, ये खुद से कुछ नहीं कर सकते, वो तो जो आना होता है, जो जाना होता है, जो चला जाता है। लेकिन जो वीमन को ब्लेम करते हैं ना कि तू तेरी वजह से, तू मनहूस है, तेरे कारण इतनी सारी बच्चियां पैदा हो रही है, तो देखो इसमें वीमन का कोई रोल ही नहीं होता। इवन इनके क्रोमोसोम तक पार्टिसिपेट नहीं करते, इनके तो हमेशा एक साथ है। जो मेन रोल होता है that is the male. Point clear है? ओके, तो मैंने कोशिश की है कि आपको इस चैप्टर को अच्छे से क्लियर करा लूँ। आई थिंक आपको क्लियर भी हो गया, हो गया होगा। सो कमेंट बॉक्स में रिव्यू जरूर दे कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दे। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाइए, शेयर कीजिए, ताकि मेरी free classes चलाने का जो मकसद है वो पूरा हो जाए, आपके हर एक डाउट क्लियर हो जाए। Thank you so much.